दोस्तों, अरुण की शादी को लगभग दो साल गुजर जाते हैं, लेकिन इन दो सालों में उसकी बीवी को कोई बच्चा नहीं होता है। दोस्तों, अब इस चीज़ से दोनों मियाँ बीवी काफ़ी परेशान हो जाते हैं। कई डॉक्टरों से मिलते हैं, चेकअप करवाते हैं, लेकिन कोई सॉल्यूशन ही नहीं मिलता है। दोस्तों, अब इसी बीच एक दिन अचानक से एक बाबा आ जाता है उसके घर में और आने के बाद अब अरुण जो है उस बाबा से अपनी सारी परेशानी बताता है। दोस्तों, वो बाबा उन दोनों की सारी परेशानी सुनने के बाद वो बाबा उसकी बीवी को लेकर अंदर कमरे में ले जाता है और दरवाज़ा बंद कर लेता है। दोस्तों, उसके बाद वो बाबा जो करता है, जिससे जानने के बाद आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं पूरी कहानी इस वीडियो में। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। दोस्तों, मेरा नाम है तबस्सुम खातून और आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, अरुण के परिवार में उसके माता-पिता के अलावा उसकी एक छोटी बहन थी। चार लोगों का परिवार था। परिवार बहुत ही खुशहाल तरीके से अपनी ज़िंदगी जी रहा था। दोस्तों, जो अरुण के पिता थे वो सरकारी कर्मचारी थे और जो अरुण था वो बाहर रहकर अपनी पढ़ाई कर रहा था। दोस्तों, उसके घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। इसी तरह से धीरे-धीरे वक्त गुजरता है और अरुण की पढ़ाई कंप्लीट हो जाती है। दोस्तों, अब अरुण की पढ़ाई जैसे ही कंप्लीट होती है तो वो एक महीने के लिए अपने घर में बैठ जाता है। दोस्तों, अब इसी बीच अरुण का एक दोस्त बेंगलोर से कॉल करता है उसे और कहता है कि अरुण, अगर तुम्हारी पढ़ाई कंप्लीट हो गई है तो आ जाओ मेरे कंपनी में, एक सीट खाली है। दोस्तों, अब यह बात जब अरुण सुनता है तो वो बहुत खुश हो जाता है क्योंकि उसकी पढ़ाई को कंप्लीट हुए हुए अभी एक महीने ही हुए थे। अब अरुण यह बात अपने माता-पिता से कहता है। अब जो उसके माता-पिता थे वो भी बहुत खुश होते हैं क्योंकि सैलरी भी काफ़ी अच्छी खासी थी। प्राइवेट कंपनी था लेकिन सैलरी बहुत ही अच्छी थी। दोस्तों, अब अरुण एक हफ्ते के बाद ही बेंगलोर के लिए निकल जाता है। वहां जाने के बाद अरुण पहले अपने दोस्त के यहाँ जाता है, उसके साथ फिर उसी कंपनी में जाता है, इंटरव्यू देता है, सारी चीज़ें हो जाती है। उसके बाद उसका भी सिलेक्शन हो जाता है। अब जो अरुण था वहीं पर एक फ्लैट ले लेता है रेंट पर और वहीं पर रह के वो जॉब करने लगता है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे-धीरे वक्त गुजरने लगता है। अरुण की कमाई भी वहाँ पे अच्छी खासी हो रही थी। इसी बीच लगभग दो साल का वक्त गुजर जाता है। दोस्तों, इन दो सालों में अरुण काफ़ी अच्छा खासा बैंक बैलेंस भी बना लिया था। दोस्तों, अब एक दिन अरुण की माँ अरुण को कॉल करती है और कॉल करके कहती है कि बेटा, तुम्हें जॉब लगे हुए दो साल हो गए हैं और इन दो सालों में तुमने अच्छा खासा कमाई भी कर लिया है और तुम्हारी शादी की भी उम्र हो गई है, तो मैं चाहती हूँ कि अब तुम्हारी शादी कर देनी चाहिए। दोस्तों, अब जो अरुण था वो कहता है कि ठीक है माँ, आपकी जैसी मर्जी, आप लोग वहाँ लड़की देखिए।
दोस्तों, अब इसी बीच एक दिन अरुण के घर में एक पंडित जी आते हैं और उस पंडित जी से अरुण की माँ कहती है कि मेरे बेटे के लिए आप लड़की देखिए। दोस्तों, अब जो पंडित जी थे उनके पास बहुत सारी लड़कियों की फ़ोटो थी। अब अरुण की माँ को पंडित जी फ़ोटो दिखाते हैं। दोस्तों, उसमें से अरुण की माँ एक लड़की को पसंद करती है और पूछती है पंडित जी से कि ये लड़की कहाँ की है, इसका नाम क्या है। दोस्तों, जो पंडित जी थे वो कहते हैं कि इस लड़की का नाम नेहा है और ये बगल के गाँव की ही है। दोस्तों, अब अरुण की माँ पंडित जी से कहती है कि पंडित जी आप इस फोटो को मेरे व्हाट्सएप पे भेजिए, मुझे अपने बेटे को भेजना है। दोस्तों, अब पंडित जी उस फोटो को भेज देते हैं व्हाट्सएप पर। अब जो अरुण की माँ थी उस फोटो को अरुण को भेज देती है और अरुण को कॉल करके कहती है कि बेटा मैंने तुम्हारे व्हाट्सएप पर एक फ़ोटो भेजी है, उस फोटो को देखो। दोस्तों, जब अरुण उस फोटो को देखता है तो अरुण को लड़की पसंद आ जाता है। लड़की बेहद खूबसूरत थी और दिखने में भी काफ़ी अच्छी लग रही थी, स्मार्ट लग रही थी। अरुण अपनी माँ को बोलता है कि माँ मुझे ये लड़की पसंद है, आप इसके घर जाइए और आगे की बात कीजिए। दोस्तों, इधर जो अरुण की माँ थी अब पंडित जी को कॉल करती है और कॉल करके कहती है कि मेरे बेटे को लड़की पसंद आ गया है, हम लोग लड़की से मिलना चाहते हैं। दोस्तों, अब दो दिन के बाद ही अरुण की माँ और उसके पापा जाते हैं लड़की को देखने के लिए पंडित जी के साथ। वहाँ जाकर जब वो लोग लड़की को फेस टू फेस देखते हैं तो वाकई में वो लड़की फोटो से भी ज़्यादा खूबसूरत रियल में लग रही थी। अब वहीं पे वो लोग लड़की को पसंद कर लेते हैं और कहते हैं कि हमें ये रिश्ता मंजूर है। दोस्तों, अब अरुण धूमधाम से बारात लेकर जाता है नेहा के घर। वहाँ नेहा के घर वाले भी बड़े ही धूमधाम से उन लोगों की खातिरदारी करते हैं। पूरे ही रीति रिवाज के साथ उन दोनों की शादी होती है। शादी होने के बाद अरुण अपनी दुल्हन को लेकर घर आ जाता है। दोस्तों, घर आने के बाद लगभग पंद्रह दिनों तक अरुण अपने घर में ही रहता है। लेकिन दोस्तों, उसके बाद अब उसे बेंगलोर निकलना था क्योंकि बहुत ज़्यादा वो छुट्टी ले चुका था। अब जो अरुण था वो सोचता है कि अपनी बीवी को भी वो साथ लेकर ही जाएगा, क्योंकि वहाँ वो जाएगी तो खाना वगैरह बनाने में उसे काफ़ी सुविधा हो जाएगी। उसकी बीवी खाना वगैरह बनाकर देगी तो उसे ज़्यादा टेंशन नहीं होगा। दोस्तों, अब अरुण अपनी माँ से कहता है कि माँ मैं नेहा को साथ लेकर जाना चाहता हूँ, वहाँ वो रहेगी तो घर का काम करेगी, मुझे वक्त पर खाना मिल जाएगा। दोस्तों, जो अरुण की माँ थी वो मना नहीं करती है और वो अपने बेटे से कहती है कि अगर ऐसी बात है तो ठीक है, तुम बहू को ले जाओ, वहीं अपने साथ रखना। दोस्तों, अरुण और अरुण की बीवी नेहा अपना सामान वगैरह पैक करते हैं और फिर अगले ही दिन बेंगलोर के लिए निकल जाते हैं। दोस्तों, वहाँ पहुँचने के बाद अरुण को बहुत सारे सामान भी खरीदना पड़ता है घर का, क्योंकि बहुत सारे सामान की कमी थी। अब दोनों मियाँ बीवी जाते हैं मार्केट, बहुत सारा सामान वगैरह खरीद के लाते हैं घर का और वहीं शिफ्ट हो जाते हैं। दोस्तों, अब इसी तरह से उन दोनों की ज़िंदगी हंसी खुशी वहाँ पर गुजर रही थी। हफ्ते में एक बार अरुण अपनी बीवी को लेकर बाहर घुमाने फिराने के लिए ले जाता, पार्क में ले जाता, मॉल में ले जाता और इधर उधर ना जाने कहाँ कहाँ उसे बेंगलोर की सैर कराया करता था। दोस्तों, इसी तरह से धीरे धीरे लगभग एक साल का वक्त गुजर जाता है। दोस्तों, अब जैसे ही एक साल गुजरते हैं, अब अरुण की जो माँ थी वो हमेशा कॉल करके अपने बेटे से पूछा करती थी कि बेटा क्या बहू की गोद भरी, कोई खुशखबरी है?
लेकिन दोस्तों जो अरुण था वो कहता है कि नहीं माँ, अभी ऐसी कोई खुशखबरी नहीं है, जब होगी तो मैं आपको बता दूंगा। अब इसी तरह से आए दिन लगभग हर हफ्ते अरुण की माँ कॉल करती और इसी तरह से पूछा करती थी। दोस्तों इधर नेहा को तो बच्चा था ही नहीं, उसका गोद हरा भरा हुआ ही नहीं था। दोस्तों अब इस सवाल से नेहा और अरुण परेशान हो जाते हैं। दोस्तों इसी तरह से धीरे धीरे लगभग डेढ़ साल का वक्त गुजर जाता है, लेकिन इन डेढ़ साल में भी उन दोनों को बच्चा नहीं होता है। अब दोनों मियाँ बीवी बहुत परेशान हो जाते हैं। दोनों जाते हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर से मिलते हैं। दोस्तों जिस डॉक्टर से मिलते हैं वो डॉक्टर भी कहते हैं कि तुम दोनों में कोई कमी नहीं है, थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन हो जाएगा, तुम दोनों टेंशन मत लो। दोस्तों उसके बाद जो अरुण की बीवी थी वो कैबिन से बाहर निकल जाती है और अरुण अंदर ही रह जाता है। अब अरुण और डॉक्टर के बीच में अंदर क्या बातें होती है वो अरुण अपनी बीवी को नहीं बताता है। दोस्तों उसके बाद नेहा अरुण से पूछती है कि डॉक्टर साहब ने तुमसे क्या कहा, तो अरुण कहता है कि अरे कुछ नहीं, बस नॉर्मली बातें कर रहे थे, चलो घर। दोस्तों इस तरह का बहाना बनाकर अरुण अपनी बीवी को घर लेकर आ जाता है। फिर से अपनी ज़िंदगी में सब बिजी हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों जो अरुण की माँ थी वो हमेशा कॉल किया करती थी और अपने बेटे से बस यही सवाल किया करती थी कि हम दादी कब बनेंगे। दोस्तों जो अरुण था वो तो पूरा डिप्रेशन में चला गया था, अब समझ में नहीं आ रहा था उसे कि वो क्या करेगा। दोस्तों अब इस तरह से दोनों मियाँ बीवी का बेंगलोर में रहना दुश्वार हो गया था, क्योंकि अरुण की माँ ही कॉल नहीं करती थी। अरुण के रिश्तेदार दोस्त यार भी अरुण को कॉल करके बस यही सवाल किया करते थे। दोस्तों इसी तरह से धीरे धीरे लगभग दो साल का वक्त गुजर जाता है। दो साल के बाद अब एक दिन फिर से उसकी माँ कॉल करती है और कॉल करके अरुण से यही सवाल करती है कि अरुण क्या बात है, कोई खुशखबरी है या नहीं, हम दादा दादी कब बनेंगे। दोस्तों अब जो अरुण था वो कहता है अपनी माँ से कि माँ खुशखबरी नहीं है, मैंने आपको कितनी बार कहा कि अगर कोई ऐसी खुशखबरी होगी तो मैं आपको ज़रूर कॉल करूँगा और मैं खुद बताऊँगा आपको, आप बार बार एक ही सवाल क्यों पूछ रही हैं। दोस्तों अब जो अरुण की माँ थी वो कहती है कि बेटा क्यों नहीं पूछूंगी, बहुत टेंशन होती है, ऐसा करो कि तुम बहू को घर लेकर आ जाओ, मुझे लगता है कि बहू के ऊपर कोई भूत प्रेत का साया है, बस इसीलिए उसे बच्चा नहीं हो रहा है, तुम लेकर आओ उसे, हम तांत्रिक के पास जाएंगे, झाड़ फूक करवाएंगे और भी बहुत सारे बाबा है यहाँ, सबसे मिलेंगे तो ठीक हो जाएगा, बहू को बच्चा जरूर होगा। लेकिन दोस्तों अरुण कहता है कि माँ आपको तो पता ही है कि मैं इन सब चीज़ों पे विश्वास नहीं करता हूँ, फिर आप ऐसा क्यों कह रही है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि आप लोग इतना अंधविश्वासी कैसे हो गए हैं, मुझे इन सब चीज़ों पर भरोसा नहीं है और मैं किसी तांत्रिक बाबा के पास नहीं जाऊंगा। दोस्तों इतना कहकर अरुण गुस्से से कॉल काट देता है। अब जो उसकी बीवी थी अरुण से पूछती है कि क्या हुआ, क्या कहा माँ जी ने।
दोस्तों, अरुण अपनी बीवी से कहता है कि बस वही सब बातें कह रही है कि बहू को बच्चा कब होगा, हम दादा दादी कब बनेंगे, यही सब बातें कह रही थी। दोस्तों, अब जो नेहा थी वो भी काफ़ी दुखी हो जाती है और अपने पति से कहती है कि माँ जी सही तो कह रही है, हमारे शादी को दो साल हो गए हैं और दो सालों में कोई बच्चा नहीं हुआ है। उन लोगों का अभी टाइम है पोता पोती के साथ खेलने का और हम उन्हें वो सुख नहीं दे पा रहे हैं। दोस्तों, अब उसी वक्त नेहा अपने पति से कहती है कि देखो अरुण, अगर मुझे बच्चा नहीं हो रहा है तो तुम दूसरी शादी कर लो, इस चीज़ से तुम्हारे माँ बाप की यह ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। दोस्तों, इस बात को सुनकर अरुण काफ़ी गुस्सा होता है और अपनी बीवी से कहता है कि भले मुझे बच्चा ना हो लेकिन मैं दूसरी शादी कभी नहीं करूँगा, तुम्हें मैं कभी नहीं छोड़ सकता। दोस्तों, जो नेहा थी वो कहती है कि मैं तुम्हें छोड़ने के लिए थोड़ी ना कह रही हूँ, बस तुम दूसरी शादी कर लो, दूसरी शादी कर लोगे तो बच्चा हो जाएगा, फिर कोई सवाल नहीं करेगा कि बच्चे क्यों नहीं हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों, जो अरुण था नेहा से बहुत प्यार करता था, वो नेहा के साथ कभी ऐसा नहीं करना चाहता था। वो साफ मना कर देता है नेहा को कि मैं दूसरी शादी कभी नहीं करूँगा। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे और दो महीने का समय गुजर जाता है। अब दो महीने के बाद एक दिन अचानक से अरुण नेहा से कहता है कि नेहा, मैं गांव जा रहा हूँ दो दिनों के लिए, मुझे बहुत ज़रूरी काम आ गया है और माँ ने भी बुलाया है। तुम दो दिन तक यहीं पर रहो, पर अपना ख्याल रखना, बाहर मत जाना और कोई अनजान आदमी घर पे आ जाए तो तुम दरवाज़ा मत खोलना। दोस्तों, जो नेहा थी वो अपने पति की बात को मानती है और कहती है कि ठीक है, आप जल्दी से वापस लौट आइएगा। दोस्तों, अब जो अरुण था दो दिनों के लिए अपने गांव चला जाता है। दोस्तों, जब दो दिन के बाद अरुण बेंगलोर लौटता है और अपने घर आता है, जब उसकी बीवी दरवाज़ा खोलती है तो अरुण के साथ एक बाबा होता है जो कि हट्टा खट्टा जवान होता है। दोस्तों, अब जो नेहा थी वो अरुण से पूछती है कि अरे ये कौन है, तुमने तो मुझे बताया नहीं। दोस्तों, जो अरुण था वो कहता है कि ये बाबा जी हैं, इन्होंने कई सालों तक हिमालय पर्वत पे तपस्या की है और इनको माँ ने ही भेजा है। तुम्हें पता है ना कि माँ ने कहा था कि बहू को यहाँ लेकर आओ, झाड़ फूक करवानी है तो शायद बच्चा हो जाएगा। तो हम तो वहाँ नहीं जा पाए, लेकिन माँ ने इन्हें भेजा है झाड़ फूक करवाने के लिए। दोस्तों, अब जो बाबा था कमरे के अंदर आ जाता है। अंदर आने के बाद अब जो अरुण था नेहा से कहता है कि नेहा, तुम बाबा जी के लिए चाय पानी का इंतज़ाम करो। लेकिन दोस्तों, जो बाबा था उसी वक्त मना कर देता है और कहता है कि रुक जाओ, मुझे चाय पानी की ज़रूरत नहीं है, मुझे इस घर को अच्छे से देखने दो। दोस्तों, अब जो बाबा था पूरे घर के चक्कर लगाने लगता है, सभी कमरे में जाता है, सभी घर के कोनों में झांकता है। उसके बाद बाबा हॉल रूम में आकर खड़ा हो जाता है और उन दोनों को कहता है कि इस घर में बहुत बड़े आत्मा का साया है और वो आत्मा ये चाहती है कि तुम्हारी बीवी को कभी बच्चा ना हो, तुम दोनों में से किसी एक की वो बलि चाहती है। दोस्तों, जब यह बात वो दोनों सुनते हैं तो वो दोनों बहुत डर जाते हैं, उन दोनों के पैरों तले जमीन खिसक जाती है।
दोस्तों, अब वो बाबा अरुण से कहता है कि अरुण, तुम अपनी बीवी का हाथ छोड़ दो और तुम अकेले में खड़ा हो जाओ। दोस्तों, अब जो अरुण था अपनी बीवी के हाथ को छोड़ देता है, दोनों अलग-अलग खड़े हो जाते हैं। अब जो बाबा था मंत्र फूंकने लगता है। उस बाबा के हाथ में एक डब्बा था जिसमें वो पानी रखा हुआ था। दोस्तों, अब वो बाबा कुछ मिनट तक मंत्र पढ़ता है, कुछ जाप करता है ओम नमः शिवाय का। कुछ जाप करने के बाद वो बाबा उस डब्बे से पानी निकालता है और नेहा के हाथ में देता है। हाथ में देने के बाद अब नेहा से कहता है कि बेटा, तुम इस ओम नमः शिवाय का तीन बार जाप करो और जाप करने के बाद तुम ये पानी को पी लो। दोस्तों, अब जो नेहा थी वो भी वैसा ही करती है। लगभग तीन बार वो बाबा डब्बे से पानी निकाल कर नेहा को देता है और कहता है कि ओम नमः शिवाय का जाप करो और पी लो। दोस्तों, तीनों बार नेहा वैसा ही करती है। दोस्तों, अब जो बाबा जी था वो अरुण से कहता है कि अरुण देखो, हो सकता है कि तुम्हारी बीवी अब बेहोश हो जाए, क्योंकि इसके अंदर से अब वो आत्मा निकलने वाली है और उसे मैं इस डब्बे में कैद करने वाला हूँ। दोस्तों, ठीक उसके दस मिनट के बाद ही जो नेहा थी वो बेहोश हो जाती है। अब अरुण से कहता है कि इसे तुम सोफे पर लेटा दो। अरुण बिल्कुल वैसा ही करता है। उसके बाद जो बाबा जी था फिर कुछ जाप करता है कुछ मिनट तक। उस जाप को करने के बाद अब वो बाबा कहता है कि देखो अरुण, जो भी आत्मा थी उसे मैं इस डब्बे में कैद कर लिया हूँ, लेकिन अब इसे तुम्हें लेकर जाना है बाहर और बहते पानी में, जहाँ पे बहता नदी होगा उस नदी में जाकर तुम्हें एक हजार बार ओम नमः शिवाय का जाप करना है और फिर इस डब्बे को बंद करके ही नदी में बहा देना है। दोस्तों, फिर अरुण बाबा जी से पूछते हैं कि बाबा जी क्या अभी ही जाने होंगे? दोस्तों, वो जो बाबा था वो कहता है कि हाँ, तुम्हें अभी और इसी वक्त जाना होगा। तुम्हारी बीवी को होश में लाने में लगभग दो घंटे का वक्त लगेगा और तुम्हें वहाँ पर एक हज़ार जाप करने में लगभग चार घंटे का समय लग जाएगा और हो सकता है कि तुम्हारे आने से पहले ही मैं यहाँ से चला जाऊँ, तो तुम अभी ही चले जाओ। दोस्तों, अब जो अरुण था वो बाबा की बात को मान लेता है। दोस्तों, अब अरुण अपनी बीवी नेहा और उस बाबा को घर में अकेले ही छोड़कर चला जाता है और जाते जाते अरुण यह कहकर जाता है कि बाबा, अगर आप मेरे आने से पहले चले जाएंगे तो दरवाजा को आप बंद कर दीजिएगा। वो बाबा कहता है ठीक है, तुम चले जाओ। दोस्तों, अब जो अरुण था वो घर से चला जाता है। दोस्तों, अब अरुण घर से जैसे ही बाहर जाता है वो बाबा दरवाजा को बंद कर देता है और जिस मकसद से वो आया था उस घर में, अब उस मकसद को पूरा करने में लग जाता है। दोस्तों, दरअसल वो कोई बाबा नहीं था बल्कि एक पाखंडी था। अब वो अरुण की बीवी के पास जाता है, उसको गोद में लेकर चला जाता है अंदर वाले कमरे में। कमरे में ले जाने के बाद उसे लेटा देता है और फिर उसके कपड़े उतारता है। उसके साथ वो बेहोशी की हालत में ही संबंध बना लेता है। दोस्तों, उसके बाद नेहा पहले जिस हालत में थी, नेहा को बाबा उसी हालत में लाता है और फिर वहां से वो भाग जाता है। दोस्तों, लगभग चार घंटे के बाद जब अरुण घर में आता है तो देखता है कि वो बाबा घर पे नहीं है और नेहा सोफे में बैठी हुई है।
दोस्तों, जब अरुण घर में आता है तो अपनी बीवी नेहा से पूछता है कि अरे नेहा, बाबा जी कहाँ गए? तब जाकर नेहा कहती है कि बाबा जी तो शायद कब का चले गए, क्योंकि जब मेरी आँख खुली तो मैं देखी कि घर में तुम भी नहीं हो और बाबा जी भी नहीं हैं। दोस्तों, उसके बाद वो दोनों नॉर्मली रहने लगते हैं, सभी अपने अपने काम में बिजी हो जाते हैं। जो अरुण था वो अपने ऑफिस के काम में बिजी हो जाता है और उसकी बीवी घर के कामकाज में लग जाती है। दोस्तों, अब इसी तरह से धीरे धीरे लगभग दो महीने का वक्त गुजर जाता है। जब दो महीने का वक्त गुजरता है तो एक दिन अचानक से जब नेहा किचन में काम कर रही थी तो उसे उल्टी होने लगती है। अब अरुण भी घर में ही था। अब अरुण घबरा जाता है कि अचानक से उसे उल्टियाँ क्यों हो रही हैं। दोस्तों, जो नेहा थी वो बहुत खुश होती है और वो कहती है अरुण से कि अरुण, घबराने की बात नहीं है, मुझे लगता है कि तुम पापा बनने वाले हो। दोस्तों, जब अरुण यह बात सुनता है तो वो बहुत खुश होता है। दोस्तों, अब अरुण उसी वक्त अपनी माँ को कॉल करता है और कॉल करके अपनी माँ से कहता है कि माँ, जो आप इतने सालों से सवाल कर रहे थे एक ही कि हमें पोता पोती कब होगी, तो माँ वो ख्वाब आपका पूरा हो गया है। आप दादा दादी बनने वाले हैं, पापा दादा बनने वाले हैं और आप दादी बनने वाले हैं। दोस्तों, जब अरुण की माँ यह बात सुनती है तो वो बहुत खुश होती है। अब उसी वक्त अरुण की माँ फ़ोन रखती है और मार्केट से लड्डू खरीद के लाती है और पूरे गांव में वो लड्डू बंटवाती है। दोस्तों, इधर अरुण का खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। अब जो अरुण की बीवी थी वो किचन में खड़ी अरुण का सारा नज़ारा देख रही थी और वो बहुत मन ही मन मुस्कुरा रही थी। लेकिन दोस्तों, जो नेहा थी मन ही मन कुछ और ही सोच रही थी। दोस्तों, अब जो नेहा थी वो अरुण के पास आती है और अरुण से कहती है कि अरुण, मैं अच्छे से जानती हूँ यह बात कि तुम पापा नहीं बन सकते थे, क्योंकि कमी मेरे में नहीं थी, कमी तुम में थी और यह बात मैं बहुत पहले ही जान चुकी थी। और तुम्हें याद है एक बार जिस दिन मैं कह रही थी कि मैं पार्लर जा रही हूँ किसी काम से, वहाँ पर मुझे बहुत ज़रूरी काम है और मैं पार्लर चली गई थी, उसी वक्त तुम अपने दोस्त को लेकर घर पर आ गए थे। लेकिन जब मैं पार्लर गई तो वहाँ देखी कि पार्लर बंद है और मैं उसी वक्त घर आ गई। जब मैं घर आई तो मैं देखी कि तुम और तुम्हारे दोस्त कमरे में बातें कर रहे हैं और तुम दोनों कुछ ऐसी बातें कर रहे हैं कि मुझे कुछ डाउट होने लगा और मैं खड़ी होकर चुपचाप तुम दोनों की बातें सुनने लगी। और मैं वो सारी बातें सुन ली जो तुम अपने दोस्त से कह रहे थे कि तुम्हारे दोस्त को किस तरह से तुम एक बाबा का रूप धारण करके हमारे घर में लाओगे और मेरे साथ वो सारे काम करवाओगे जिससे मैं माँ का सुख पा सकूं। वो सारी बातें मैंने सुन ली थी। दोस्तों, जब यह बात अरुण अपनी बीवी के मुंह से सुनता है तो वो एकदम चौंक जाता है। वो शर्म से अपनी निगाहें नीचे कर लेता है। वो अपनी बीवी से नजरें नहीं मिला पा रहा था। लेकिन दोस्तों, जो नेहा थी वो समझ जाती है पूरी बातें, वो उसी दिन समझ गई थी और वो अरुण से कहती है कि अरुण, तुमने जो भी कुछ किया है बस मेरे लिए किया है, क्योंकि तुम्हारे माँ बाप कई सालों से यही बात कह रहे थे, तुम्हारे रिश्तेदार सभी तुम्हें परेशान कर दिए थे।
और तुम तो मुझे छोड़ना भी नहीं चाहते थे। मैं तो तुम्हें कई बार कही कि तुम मुझे तलाक दे दो या फिर दूसरी शादी कर लो, लेकिन तुम तो इस बात के लिए भी राज़ी नहीं थे। तो तुमने जो भी किया है बस मेरे लिए किया है, इस बात से मुझे कोई ऐतराज़ नहीं है और तुम टेंशन मत लो, यह बात हम दोनों के बीच ही रहेगी, यह बात मैं कभी किसी को नहीं बताऊंगी। दोस्तों अब इसी तरह से नेहा और अरुण अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी आगे की तरफ गुजारने लगती है। दोस्तों इसी तरह से धीरे धीरे कुछ महीने का समय गुजर जाता है और नेहा एक बेटे को जन्म देती है। जब वो बेटा उसके घर में आता है तो उसके परिवार में और भी खुशियाँ बढ़ जाती है। अब नेहा को यह ताना नहीं सुनना पड़ रहा था कि वो बांझ है। तो दोस्तों ये रही पूरी कहानी आप लोग के सामने। दोस्तों इस कहानी में जो नेहा के पति अरुण ने किया, क्या वो सही किया या गलत किया? अपने अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। दोस्तों अगर आप लोगों को यह कहानी ज़रा भी अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों इस कहानी को सुनाने का मकसद किसी के भी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, बल्कि समाज को सतर्क करना है, जागरूक करना है, ताकि आप अपना और अपने फैमिली का ख्याल रख सकें। दोस्तों मेरे पिछले वीडियोस में जितने भी लोग कमेंट किए हैं उनके नाम कुछ इस प्रकार से हैं। राज कोलकाता से, अबू सैफ अंसारी, आयुब अंसारी उत्तर प्रदेश से, मास्टर शरीफ नगीना टेलर वजीराबाद दिल्ली से, इरफान खान महाराष्ट्र से, श्याम प्रकाश कुशवाहा पत्नी सुमन कुशवाहा इटावा उत्तर प्रदेश से, बादशाह भाई महाराष्ट्र से, विकास मुर्मू उड़ीसा से, मोहम्मद यासीन लाहौर पाकिस्तान से, असलम साद गोपालगंज बिहार से, मुकेश कुमार रजक नई दिल्ली से, मेजर साहब यूनुस अहमद सऊदी अरब से, रमेश बोरा असम से, अब्दुल मनान अंसारी बिलासपुर से, नरेश पटेल हरियाणा से, पूनालाल कुमार पत्नी किरण कुमारी वैशाली बिहार से, बोबी सऊदी अरब से, अमित कुमार विश्वास पूर्णिया से, रहमत अंसारी गुरुग्राम से, सुनील कुमार बिजनौर से, लालू बाबू दरभंगा से, सरताज अली चंदौसी से। दोस्तों अगर आप लोग भी अपना नाम मेरी वीडियोस में सुनना चाहते हैं तो अपना नाम और अपने राज्य का नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, ताकि मैं अपने अगली वीडियो में आप सभी का नाम ले सकूं। दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।